हेलो गाइस, आपका स्वागत है मेरी एक और नई वीडियो के अंदर। तो आप snapseed एप्लीकेशन से ढूंढ रहे होगे यूट्यूब पे कि आपको कोई डार्क ग्रे टोन में photo editing मिल जाए और आपको समझ में नहीं आ रहा, तो इस वीडियो को आप देख सकते हो स्क्रीन में चुटकियों में अंदर कर सकते हो कुछ इस प्रकार का, वो भी 100% रियल है, कोई फेक ट्रिक नहीं है। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल बनाया सब्सक्राइब करना, बेल आइकन जरूर प्रेस करना है। चलिए बिना देरी वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले snapseed एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और प्लस आइकन पे क्लिक करके अपनी फ़ोटो का यहाँ पर आपको ऐड कर लेना है। तो देख सकते हो आपका फ़ोटो कुछ इस प्रकार का है। पेंसिल वाले आइकन पे यहाँ से आपको क्लिक कर देना है। नीचे की तरफ आपको यहाँ पर देख सकते हो एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होगा विंटेज, तो विंटेज पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से 12 नंबर का फिल्टर आपको सिलेक्ट कर देना है। सैचुरेशन 100% आपको माइनस कर देना है। यहाँ से आपको स्टाइल मिल जाएगा विजनेट, वो आपको नॉर्मली रखना है और डन कर देना है। यहाँ से एडिट तक वाले ऑप्शन पे चले जाना है। व्यू एडिट वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ से क्लिक कर देना है, देख सकते हो। और अब आपको विंटेज पे क्लिक करके ब्रश वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब आपको क्या करना है, अपनी फ़ोटो को जूम करना है और इस एरो को आपको 100% रख लेना है। और अब आपको अपने हेयर पे, अपने फेस पे, अपने हैंड पे, अपने कपड़ों पे इस डार्क इफेक्ट को आपको यहाँ पर कर देना है। तो मैं यहाँ पर फेस पे करूँगा और हैंड पे करूँगा, जैसे देख सकते हो स्क्रीन पे। इसके बाद आपको यहाँ पर ब्लू आइकन पे क्लिक कर देना है, बगल में होगा, जैसे ही ब्लू मार्क हो जाए आपका फोटो कुछ इस प्रकार का हो जाएगा। डन कर लेना है, बैक वाले एरो पे क्लिक कर देना है। तो देख सकते हो बिफोर एंड आफ्टर। पेंसिल वाले आइकन पे आपको यहाँ से दोबारा क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको व्हाइट बैलेंस पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर टेम्परेचर को माइनस करना है। आप जितना टेम्परेचर को माइनस करोगे, यहाँ से आप ब्लू टोन इफेक्ट दे सकते हो और ग्रे टोन भी दे सकते हो। तो मैं 30% रखूँगा और टिंट को यहाँ पर 2 या 3% के करीब रख देना आपको। और इसके बाद आपको यहाँ से राइट पे क्लिक कर देना है। तो मैंने यहाँ पर टिंट को 10% रखा है और ऊपर आपको एडिट तक का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है। व्यू एडिट पे आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। व्हाइट बैलेंस पे आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। ब्रश वाले आइकन पे अब आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। अब आप देख सकते हो आपको एक लेफ्ट में आइकन मिलेगा, इस पर टिक करना, ब्लू मार्क हो जाएगा ये। इस एरो को आपको यहाँ पर 0% कर देना है, देख सकते हो नीचे की तरफ। और अब आपको अपने फेस पे ब्रश चलाना है। जितना भी ये देख सकते हो ब्लू इफेक्ट का फिल्टर आ रहा है, ये डार्क ग्रे का, इसको आपको इरेज कर देना है। इतना होने के बाद आपको यहाँ से राइट पे क्लिक कर देना है। बैक वाले एरो पे आपको क्लिक कर देना है।
अब आपको क्या करना है, पेंसिल आइकन पे दोबारा क्लिक कर देना है, टून इमेज वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। ब्राइटनेस को आपको बढ़ा लेना पंद्रह, सैचुरेशन को बीस पच्चीस परसेंट माइनस, हाईलाइट को आपको यहाँ पर रख लेना है कुछ तेरह परसेंट, राइट पे क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर एडिट टैग पे जाना है, व्यू एडिट पे आपको यहाँ से क्लिक कर देना है और यहाँ से टून इमेज पे आपको क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ से ब्रश वाले आइकन पे क्लिक कर देना है और आप देख सकते हो अपने फोटो को आपको जूम करना है, इस एरो को आपको हंड्रेड परसेंट रख लेना है। अपने फेस पे आपको अच्छे तरीके से ब्रश को चला देना है और अपने हैंड पे भी आपको अच्छे तरीके से ब्रश को चला देना है। तो यहाँ पर आपका फेस अच्छे तरीके से वाइट हो जाएगा, गोरा हो जाएगा, आप देख सकते हो। फोटो को साफ करने वाला ऐप सबसे बढ़िया snapseed है, आप इससे कर सकते हो। और snapseed एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगी, जाके आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। अब मैंने यहाँ पर देख सकते हो परफेक्ट तरीके से कर लिया इरेज, पैरों पे से भी कर लेना आपको। राइट पे आपको यहाँ से आप क्लिक कर देना है, बैक वाले एरो पे आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। बिफोर एंड आफ्टर आप देख सकते हो फोटो। पेंसिल आइकन पे दोबारा क्लिक करेंगे, ब्रश वाले आइकन पे आपको यहाँ से क्लिक कर देना है। यहाँ से सैचुरेशन ब्रश सेलेक्ट करना है, अपने लिप्स पे आपको ब्रश को चला देना है। अब आपको यहाँ से राइट पे क्लिक कर देना है। बिफोर एंड आफ्टर फोटो देख सकते हो। पेंसिल आइकन पे क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको चले जाना नीचे पोर्ट्रेट वाले ऑप्शन पे और यहाँ से आपको यहाँ स्मूथ टू को सिलेक्ट करके स्किन स्मूथनिंग को आपको हंड्रेड परसेंट कर देना है, राइट पे क्लिक कर देना है। आपका फोटो तैयार है, बिफोर एंड आफ्टर देख सकते हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना, चैनल पर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन जरूर प्रेस करना। मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो के साथ।